भाइयों नमस्कार। हम चर्चा कर रहे हैं आने वाली पुस्तक लॉकडाउन के साग की। यह पुस्तक छप चुकी है और इस समय वाइंडिंग हो रही है, जिल्द बन रही है पुस्तक की। अतिशीघ्र ही पुस्तक आपके बीच आ जाएगी और 9 जुलाई को इसका विमोचन हो जाएगा और उसके तुरंत बाद पुस्तक आप तक पहुँचने लगेगी। इस पुस्तक में क्या है, इसका संक्षिप्त परिचय मैं आपको देना चाहता हूँ। सात सोपानों में विभाजित है यह पुस्तक, जिसमें पहला सोपान वंदना का है, दूसरा लॉकडाउन के झटके, तीसरा सोपान सार्थक कार्य व बदलावों का है, सोपान चार भविष्य की चिंताएँ हैं इसमें, और पाँचवें सोपान में वे मददगार हैं जिन्होंने कोरोना काल में लोगों की मदद की। छठे सोपान में निदान बताया गया है कुछ कि किस तरह हम लोग निपट सकते हैं इस महामारी से। सातवें सोपान में चालीस अन्य कवियों की कुछ लघु रचनाओं को भी शामिल किया गया है जो कोरोना पर ही लिखी गई हैं। एक कुंडलिया में ही समझ सकते हैं कि इस काव्य संग्रह में क्या है। चालीस दोहा गीत हैं और सप्त सोपान, त्रय अशीति सत तीन हैं कुंडलियाँ लो जान। कुंडलियाँ लो जान सभी को पढ़कर बढ़ना, त्रय दर्जन संदेश संजोए सबको पढ़ना। पंडित जी की भूमिका विश्व सजा है शीस, कोरोना से युद्ध में उतरे कवि चालीस। कुल तीन सौ तिरासी कुंडलियाँ हैं इस पूरे पूरी पुस्तक में और सत्रह गीत हैं, कुछ तेईस दोहा व मुक्तक हैं और छत्तीस संदेश भी इस पुस्तक में हैं और चालीस अन्य कवियों की कोरोना संबंधी रचनाएँ आपको पढ़ने को मिलेंगी। तीन भागों में हम आपको काफ़ी कुछ बता चुके हैं। चौथे सोपान में हम वंदना की बात करेंगे। इस सोपान में दो भजन हैं और इकतालीस कुंडलियाँ विभिन्न देवताओं की महिमा का वर्णन करते हुए लिखी गई हैं। सबसे पहले माँ वाणी की वंदना है। शारदा मात सुनो अरदास पुकारे तुम्हें आपका दास। आप लोग सुन ही चुके हैं। और उसके तुरंत बाद गणेश वंदना की ये कुंडलिया है। ध्यान करिए कि विपदा आई बड़ी घनेरी सुनिए गणपति देव, नाश आपदा का करो हम सब के प्रिय देव, हम सब के प्रिय देव आप मूसक बुलवाओ, है पीड़ित संसार सभी की विपत मिटाओ।
जग के बन जाओ प्रभु जी तुम फिर से सुखदा। कृपा दृष्टि कर आप मिटाओ जल्दी विपदा। इसके बाद गायत्री माता की ये कुंडलिया है कि गायत्री माता सुनो मेरी कुछ अरदास, कम कर दो माँ। गायत्री माता सुनो मेरी कुछ अरदास, कर दो माँ ऐसी कृपा बनूं आपका दास। बनूं आपका दास गुरु से जोड़ो नाता, पंडित श्री राम शर्मा भगवती जी माता। कृपा करो हो पूर्ण लॉकडाउन की पत्री, सिर पर रख दो हाथ आप माता गायत्री। इसके बाद गाय गोमती, पंचेश्वर महादेव और भगवान श्री राम जी। राम जी से जो वंदना की गई है, ध्यान करिए, देखिए कि कोरोना का नाश कर दुख हर लो श्री राम, अभिनंदन है आपका रघुकुल नंदन राम। रघुकुल नंदन राम बंद सब अपने घर में, लीला अद्भुत राम नाम की माला कर में। व्याधि मुक्त हो देश हमारा कृपा करो ना, या तो धान से ना सम हो वे ढेर कोरोना। इसके बाद स्वामी भगवान देव जी महाराज, भगवान जगन्नाथ जी, जातों के मेले पर भी एक वो है। माता रानी जी से प्रार्थना, माता श्री गंगा देवी, माँ काली मठ तकिया, माँ यशवंती देवी, बजरंगबली जी से भी प्रार्थना में छः सात कुंडलियाँ लिखी गई हैं। एक कुंडलिया इसमें से आपको सुनाते हैं। सीता मैया का पता लगा लिया बलवीर, रावण सुत को मार कर आप बने बल रणधीर। आप बने रणधीर वीर अंजन के जाए, रावण का कर मान भंग तुम लंक जराए। लाकर बूटी गरुण आप लंका को जीता, मन से माना पुत्र आपको माता सीता। इसके बाद बालाजी महाराज, गंगा मैया, <clears throat> शिव जी, बाबा इकोत्तरनाथ, बाबा त्रेतानाथ, गोला वाले भोला, कृष्ण जी, राधा रानी, कान्हा, कृष्ण जी की भी एक कुंडलिया सुनाते हैं आपको कि कान्हा की बंसी बजे मोहत तीनों लोक, आज कोरोना ने कसा सारे जग में शोक। सारे जग में शोक रोक लो तुम गिरधारी, लाओ कोई चक्र छत्र यह विपदा भारी। राधे राधे कृष्ण जप रहा हर कोई गाना, हरते आए कष्ट इसे भी नासो काना।
इसके बाद सीता मैया का जो सीरियल चल रहा था रामायण, उसमें से चार कुंडलियाँ लिखी हैं। एक आपको सुनाते हैं कि हर कर रावण ले गया खूब परोसा शोक, घर आई तो प्रजा ने दिया फालतू टोक, दिया फालतू टोक परीक्षा भी ठुकराई, आँसू मैं ही उनके नैना दिए दिखाई। वन में रही मगर सीखा ना जीना डर कर, बतलाओ क्या दोष ले गया रावण हर कर। इसके बाद भगवान परशुराम जी, माता पूर्णागिरी जी, भगवान बुद्ध जी, सत्यनारायण भगवान से भी प्रार्थना की है। पिता व माता को भी देव सरिस मानते हुए कुंडलियाँ लिखी हैं। गुरुद्वारा, मस्जिद, चर्च पर भी कुंडलियाँ हैं और साकार देव पर भी एक कुंडली लिखी गई है। आप लोग ध्यान दीजिए कि आया ऐसा वायरस ना इसका आकार, कर दो इसको नष्ट तुम हो सच्चे साकार, हो सच्चे साकार हरो भक्तों की बाधा, कष्ट मिटाओ पूरा या फिर कर दो आधा। सुन कर के उपदेश भक्त मंडल हर्षाया, कान लगाए भक्त नहीं संदेशा आया। और इसमें एक भगवान श्री कृष्ण से उपालंब सरीखा एक भजन भी है कि काना कोरोना को तुम भगाना, तभी हो पाएगा ब्रज में आना। कान्हा कोरोना को तुम भगाना, तभी हो पाएगा ब्रज में आना। लॉकडाउन का है ये जमाना, रास बिल्कुल न काना रचाना, गोपियां ना इकट्ठी बुलाना, जो जुटी भीड़ होगा फसाना, जूम पर गोपियां प्रभु बुलाना, कान्हा कोरोना को तुम भगाना, तभी हो पाएगा ब्रज में आना। फर्क बलदाऊ से भी बनाना, सोम रस पग सुदामा धुलाना, तुम न भावी के तंदुल चवाना, दीन को ना गले से लगाना, वन अकेले ही गैया चराना।
कंस को मारने जब भी जाना, दांव कुश्ती में ना तुम दिखाना। सब निशाचर बमों से उड़ाना, चक्र को भी निरंतर धुलाना। भक्त से प्रभु न दूरी बनाना, कान्हा कोरोना को तुम भगाना, तभी हो पाएगा ब्रज में आना। और देखिए कल्पना कि आप जब भी बुआ घर पे जाना, पांडवों संग न खाना है खाना, कौरवों के शतक में न जाना, युद्ध में अब न गीता सुनाना, पार्थ रथ हौले हौले चलाना, तभी हो पाएगा ब्रज में आना। और देखिए भूमि का भार प्रभु कैसे खत्म कर सकते हैं कि भूमि का भार कम प्रभु जो करना, युद्ध बिन भार धरनी का हरना, वायरस को बुला कर के कहना, बस निशाचर जगत भर के मरना, कष्ट भक्तों के मोहन मिटाना, तभी हो पाएगा ब्रज में आना, काना कोरोना को तुम मिटाना। इसमें काफ़ी बंद हैं, लेकिन बस कुछ ही सुना रहे हैं आपको। काफ़ी बड़ा ऑडियो हो गया है। धन्यवाद। अगले भाग पाँच के साथ और किसी दिन मिलते हैं। धन्यवाद। सुप्रभात।